नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ DeekshaChaudhary। खबर देवास से, जहाँ एमपी के नेमार आईटी राजाराम बासले के दुखद निधन पर पुलिस लाइन के जनप्रतिनिधियों अधिकारियों ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। नेमार टीआई राज, राजाराम बारसले के दुखद निधन पर पुलिस लाइन में श्रद्धांजलि सभा आयोजित कर जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों ने श्रद्धांजलि दी। बता दें, श्रद्धांजलि सभा में सोनकच्छ विधायक सज्जन सिंह वर्मा, प्राधिकरण अध्यक्ष राजेश यादव, नगर निगम सभापति रवीश जैन, महापौर प्रतिनिधि दुर्गेश अग्रवाल, राजीव खंडेलवाल, मनीष संजानी सहित अन्य जनप्रतिनिधियों और कलेक्टर ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। खबर झालावाड़ से, जहाँ all Rajasthan cooperative bank employees union और all Rajasthan cooperative bank officers association की जिला इकाई के सहकारी बैंक कर्मचारी अधिकारियों ने सोलहवें वेतन समझौते को लागू करने की मांग को लेकर प्रधान कार्यालय स्तर और सभी शाखाओं में काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन किया। बता दें, 2019 के जनवरी से सोलहवें वेतन समझौते के अविलंब द्विपक्षीय वार्ता कर लागू करने की मांग भी की। तो वहीं यूनियन सचिव सुभाष चंद्र ने बताया कि सोलहवें वेतन समझौते को लेकर सहकारी बैंक के कर्मचारी और अधिकारियों में रोष है। दरअसल इस मांग को लेकर 18 जुलाई को भी कर्मचारी काली पट्टी बांधकर कार्य करेंगे और 19 जुलाई को प्रधान कार्यालय स्तर पर धरना दिया जाएगा और आगामी कार्यक्रम अनुसार 14 अगस्त को एक दिवसीय हड़ताल भी की जाएगी। खबर झालावाड़ से, जहाँ जिले के पिंडवा उपखंड क्षेत्र के पंचायत कोहाड़ी मुख्यालय में मंगलवार को क्रिसिल फाउंडेशन द्वारा मनरेगा कार्य स्थल पर जागरूक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें सरपंच हरिराम गोचर के प्रयासों के चलते सभी मनरेगा कार्य स्थल से मनरेगा को लंच के दौरान सैकड़ों मनरेगा मजदूरों ने भाग लिया। साथ ही सेंटर मैनेजर दिनेश कुमार वर्मा ने बताया कि भारतीय रिजर्व बैंक के सहयोग से क्रिसिल फाउंडेशन के द्वारा संचालित मनी वॉइस वित्तीय साक्षरता केंद्र पिंडवा द्वारा लोगों को बैंकिंग संबंधित जानकारी और फ्रॉड से बचने के लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा, प्रधानमंत्री दुर्घटना बीमा के साथ ही अटल पेंशन योजना की जानकारी दी और लोगों को ज्यादा से ज्यादा सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं से अवगत करवाया गया।
लोन देते हैं तो किस प्रकार से आप लोगों को दबाव बनाते हैं, पढ़े लिखे नहीं है, सही है ना? अगर आप मुझे यूँ कहो कि खेती जाके करो तो मुझे।
खबर देही क्षेत्र से, जहाँ करवड़ सड़क मार्ग पर स्थित बंसौली नदी की पुलिया तेज बहाव के चलते क्षतिग्रस्त हो गई, जिसकी वजह से राहगीरों में हादसे का खौफ बना हुआ है। बता दें, सार्वजनिक निर्माण विभाग के कर्मचारी भंवर सिंह ने क्षतिग्रस्त पुलिया की ओर पत्थर लगाकर रास्ता अवरुद्ध कर और बोर्ड लगाकर उच्च अधिकारी को सूचित किया, जिससे कोई बड़ी जनहानि न से बचा जा सके। तो वहीं ग्रामीणों ने शीघ्र सड़क निर्माण की मांग की है।
उधर राजस्थान के चाकसू स्टेट हाईवे दो की हालत दयनीय स्थिति में है। चंदेल गाँव में गड्ढे के कारण लोग परेशान हैं। सड़क पर हो रहे गड्ढे रोज दुर्घटनाओं को दावत दे रहे हैं, लेकिन जिम्मेदार लोग इसकी अनदेखी कर रहे हैं, जिसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ रहा है। सड़क की खस्ताहाल दशा को सुधारने के लिए प्रशासन की तरफ से कोई पहल नहीं की जा रही है, जिसके चलते ग्रामीणों में रोष है। स्थानीय लोगों ने प्रशासन के खिलाफ आंदोलन की चेतावनी दी है। उधर बूंदी में एसीबी ने बड़ी कार्रवाई की है, जहाँ आबकारी निरीक्षक सुनील कर्मा की अगुवाई में एसीबी ने छह हजार रुपए की मासिक रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ ट्रैप किया। बता दें, शराब के ठेकेदार से मासिक रिश्वत मांगी गई थी, जो वहीं एसीबी के डीएसपी ज्ञानचंद मीणा ने कार्रवाई को अंजाम दिया है। तो शराब ठेकेदार से रिश्वत मांगते हुए एसीबी ने बड़ी कार्रवाई की है, उसको रंगे हाथों गिरफ्तार किया है, जिसके चलते पुलिस ने रिश्वत लेते हुए ये ट्रैप किया था, जिसके बाद का कार्रवाई करते हुए रंगे हाथों से गिरफ्तार किया है। खबर गुरुग्राम से, जहाँ आज सीएम मनोहर लाल फिरोजपुर झिरका में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दो सौ सैंतीस करोड़ से अधिक लागत की चौंतीस परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। बता दें, गुरुग्राम की स्वतंत्रता सेनानी के जॉन हॉल में किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल भी पहुँचे और एक सौ इकहत्तर करोड़ की छह परियोजनाओं के शिलान्यास के साथ छियासठ करोड़ की अट्ठाईस परियोजनाओं का उद्घाटन हुआ। तो वहीं गाँव बेहरामपुर और बसई के एसटीपी और डब्ल्यूपीसी पर तैंतीस और छियासठ केबी के सब स्टेशन के निर्माण की आधारशिला भी रखी गई।
दो कार्यक्रम इकट्ठे थे। पहले तो बहुत सारी मुख्यमंत्री जी के द्वारा पूरे प्रदेश को जो सौगात दी थी, तो गुड़गांव के जो शिलान्यास और उद्घाटन थे उसका कार्यक्रम था। उसके बाद लगातार ग्रीवेंसेज की मीटिंग थी, जो मंथली मीटिंग होती है वो हमने की। इसमें पंद्रह परिवार थे, पिछली बार के भी पेंडिंग थे छः, और उनमें से दस का हमने समाधान कर दिया है। पाँच परिवार जो है अगली उसके लिए पेंडिंग रखे गए हैं। और एक किसान की फसल खराब हुई थी, उसमें उसको पचास हजार रुपये की सहायता देने की मैंने अपने बीक्यू से घोषणा की है। सेक्टर चार का बहुत हमारा सबसे गुड़गांव का पुराना सेक्टर था, उसके डेवलपमेंट के लिए जो एक कमेटी बनाई थी उसमें काम होना शुरू हो गया है। और आरडब्ल्यूए की मुद्दा था कई जगह से डीआर को उसके बारे में निर्देश दिए हैं कि पारदर्शी तरीके से ये जो कमेटियां बने और जो मेंबर्स हैं उनकी सुनवाई की जाए।
कुरुक्षेत्र के शाहबाद में नेशनल हाईवे पर पाँच ट्रक आपस में भिड़ गए, जिसमें से एक ट्रक चालक फंस गया, जिसको पाँच घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। बता दें, मौके पर पहुँचे पुलिस कर्मचारी ने बताया कि एक ट्रक रात को नेशनल हाईवे पर खराब खड़ा था, जिससे पीछे से एक ट्रक ने टक्कर मार दी और उसके बाद बाकी ट्रक भी उसमें भिड़ गए।
ये लगभग साढ़े तीन साढ़े तीन बजे। तो एक ड्राइवर।
कब से इसको निकालने की कोशिश की जा रही है?
लगभग साढ़े तीन बजे।
तो फिलहाल जो है सुरक्षित है।
हाँ सुरक्षित।
खबर गुरुग्राम से, जहाँ सीएनजी पंप के कर्मचारियों से नौ लाख पैंतीस हजार की लूट का मामला सामने आया है। बता दें, बीती 10 तारीख को आरोपियों ने इफ्को चौक के पास एक लूट को अंजाम दिया। क्राइम ब्रांच सेक्टर 17 की टीम ने चारों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं आरोपी की पहचान सुमित, साहिल पटेल, विवेक और समीर के रूप में ही है। साथ ही मुख्य आरोपी साहिल पटेल सीएनजी पंप में ही काम करता था। साहिल पटेल ने बाकी कर आरोपियों के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया है। गुरुग्राम पुलिस ने नौ लाख पांच हजार रुपए, एक देसी कट्टा और एक मोटरसाइकिल भी बरामद की है। तो गुरुग्राम पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। सीएनजी पंप से 9 लाख की लूट का मामला को खुलासा करते हुए पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही एक आरोपी पंप में ही काम करता था। आरोपी के साथ अन्य आरोपी को शामिल करने के बाद इस लूट की वारदात को अंजाम दिया गया, जिसके चलते पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही लूटी हुई रकम को भी बरामद किया गया है। रुकते छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद bulletin में आपका फिर स्वागत है। बढ़ते हैं अगले खबरों की ओर। खबर यमुनानगर से, जहां विजिलेंस टीम ने थर्मल पावर प्लांट के एक अधिकारी को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया। विजिलेंस टीम ने बताया कि सिक्योरिटी रिलीज करने के लिए उसने ठेकेदार से ग्यारह हजार रुपए की रिश्वत मांगी और दस हजार के साथ डील फाइनल हुई। बता दें कि वह ठेकेदार से सिक्योरिटी वापस करने के एवज में रिश्वत ले रहा था। विजिलेंस इंस्पेक्टर सत्यपाल ने बताया कि पानीपत के रहने वाले अर्जुन कुमार ने साल 2022 में थर्मल पावर प्लांट में रखरखाव का ठेका लिया हुआ था, जिसके लिए उसने सिक्योरिटी राशि जमा करवाई थी। दिसंबर में यह ठेका पूरा हो गया था। अब वह सिक्योरिटी राशि वापस मांग रहा था। ये सिक्योरिटी फैक्ट्री मैनेजर विभाग के एईई को ही पास करनी थी। इसके लिए एईई आशुतोष ने ग्यारह हजार रुपए की रिश्वत मांगी। बाद में दस हजार रुपए में बात तय हो गई। इसकी शिकायत अर्जुन ने एंटी करप्शन ब्यूरो को दे दी। ब्यूरो की टीम ने एईई को पकड़ने के लिए जाल भिजवाया। प्लानिंग के तहत सोमवार को अरुण ने एसडीओ को फोन किया, जिस पर उसने थर्मल प्लांट में अपने आवास पर बुलाया। जैसे ही वह उसे पैसे देने लगा, इशारा पाकर ब्यूरो की टीम ने आरोपी एई को पकड़ लिया।
अर्जुन कुमार वासी पानीपत ने मेरे को मिलकर सूचना दी थी कि मैं थर्मल पावर प्लांट में एपीएच एयर प्री हीटर और कुछ और काम किए थे, जिनकी मेरी सिक्योरिटी करीब ढाई लाख रुपए थर्मल पावर प्लांट में पेंडिंग है और उसकी एवज में एक आशुतोष ए ई ई जो है मेरे से रिश्वत की डिमांड कर रहे हैं। मेरे कागजों को बार बार ऐतराज ले रहा है और मेरी जो है ना सिक्योरिटी राशि जो है, सेफ्टी सिक्योरिटी राशि, वो मेरी रिलीज नहीं कर रहा है और मेरे से ग्यारह हज़ार रुपये की डिमांड कर रहा है। जो इस सूचना मिलने पर मैंने तुरंत कार्रवाई करते हुए आज आशुतोष को दस हज़ार रुपये की रिश्वत।
खबर अंबाला से, जहाँ सदोपुर के पास नहर के टूटने से वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तक पानी न आने के कारण अंबाला कैंट में पानी की कमी साफ देखी जा सकती है। बता दें कि वाटर सप्लाई के एसोसिएशन अनिल चौहान ने इसको लेकर अंबाला कैंट के पीडब्ल्यू रेस्ट हाउस में बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग की। अंबाला में केवल आज शाम तक का पानी बचा है, ये बात गृह मंत्री भी कह चुके हैं कि अंबाला के लोग देखकर पानी का यूज करें। साथ ही उन्होंने बताया कि नहर को ठीक करने का कार्य चल रहा है, इस कार्य में चार से पांच दिन लगेंगे, तब तक ट्यूबवेल से ही काम चलाना होगा।
पाँच करोड़ लीटर रोज की खपत है, जिसमें से दो करोड़ लीटर हमारा कैनाल बेस है और लगभग तीन करोड़ लीटर हम ट्यूबवेलों के थ्रू देते हैं पानी। तो क्योंकि नरवाना ब्रांच पीछे से टूट गई है दो तीन जगह से, तो वो इरिगेशन डिपार्टमेंट ने बंद करी हुई है, वो रिपेयर कर रहे हैं, इसलिए हमारे पास पिछले छः दिनों से रा, रा वाटर बिल्कुल नहीं आ रहा। जो हमारे पास स्टोरेज थी वो कंज्यूम हो गई है। हमारे पास आज आज का पार्शियल पानी बचा हुआ है, वो हम आज सप्लाई करके इसके बाद हम लगभग ट्यूबवेलों से ही कवर करना चाहेंगे। हमारे पांच बूस्टर हैं अम्बाला सदर एरिया में जो वर्किंग है, वो सारे बारह क्रॉस रोड से ऑपरेट होते हैं, जिनमें से चार चार बूस्टर हमने ट्यूबवेल ट्यूबवेल बेस सप्लाई से जोड़ दिए हैं। सिर्फ एक आर्यनगर बूस्टर है।
खबर रोहतक से, जहाँ मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए जिला वासियों को सतहत्तर करोड़ की 16 विकास परियोजनाओं का तोहफा दिया। बता दें कि जिला स्तर पर राज्यसभा सांसद ने विकास परियोजना का उद्घाटन किया। प्रदेश में शिक्षा, स्वास्थ्य के अलावा सड़क परिवहन पर भी ध्यान दिया गया। साथ ही जल भराव की समस्या का सरकार समाधान करवा रही है। भविष्य में हरियाणा विकसित राज्यों में शामिल होगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से नूंह के फिरोजपुर झिरका से रोहतक जिलावासियों को सतहत्तर करोड़ की 16 विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया। बताते कि मुख्यमंत्री द्वारा प्रदेश भर में तीन सौ सैंतालीस नई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। इसमें से एक हजार दो सौ उन्यासी करोड़ रुपए की एक सौ सत्तावन विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और एक हजार चार सौ बासठ करोड़ रुपए की लागत से पूर्ण रूप से होने वाली 190 विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया गया। जिला स्तर पर राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा ने इन 16 विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया। तो हरियाणा में सीएम पुष्कर सिंह तो हरियाणा में सीएम मनोहर लाल ने प्रदेशवासियों को तोहफा दिया, नई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया रोहतक में। खबर आगरा से, जहाँ यमुना का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। बता दें कि प्रशासन ने रात 10 बजे एक अपडेट जारी किया। अपडेट में रात 10 बजे यमुना का जलस्तर चार सौ अट्ठानवे दशमलव दो फीट तक पहुँच गया। वहीं यमुना का जलस्तर जैसे जैसे बढ़ रहा है, लोगों की धड़कनें भी बढ़ने लगी हैं। बता दें कि कैलाश मंदिर के अंदर पानी पहुँचने के बाद सावन के तीसरे सोमवार पर लगने वाला मेला स्थगित कर दिया गया। वहीं श्री कैलाश मंदिर पर यमुना के किनारे बने बारह घर खाली करवा दिए हैं। इसके साथ ही बिजली बंद कर दी गई है। तो आगरा में लगातार यमुना का जलस्तर बढ़ रहा है, जिसके चलते लोगों को परेशानियाँ बन गई हैं। कैलाश मंदिर के अंदर पानी पहुँच गया है, जिसके चलते सावन में लगने वाला मेला स्थगित कर दिया गया है। इसके साथ ही लोगों की परेशानियाँ भी बढ़ गई हैं। उधर देवरिया जिले के पुलिस अधीक्षक संकल्प शर्मा ने अवैध शराब तस्करों, अवैध कच्ची शराब विक्रेता अपराधियों के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, अभियान के अंतर्गत अपर पुलिस अधीक्षक राजेश सोनकर के कुशल निर्देशन पर क्षेत्र अधिकारी भाटपानी और अंशुमन श्रीवास्तव के पर्यवेक्षक में भटने वाली थाने की पुलिस रात में गश्त चेकिंग कर रही है। वहीं मुखबिर की सूचना मिलने पर दुर्गा मंदिर रेलवे कॉलोनी के पास से सात अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, तलाशी के दौरान अभियुक्तों के पास से छियासठ दशमलव दो सौ सत्तर लीटर अवैध शराब और दो चोरी की मोटरसाइकिल के साथ नगद सैंतालीस हजार रुपए बरामद किया है। इसके साथ ही आरोपियों के कब्जे से पुलिस को आरोपियों को पुलिस ने जेल भेज दिया है। खबर आगरा से, जहाँ तेज बहाव के साथ यमुना नदी अपने पूरे उफान पर है। नदी किनारे बसे गाँव के लोगों का सामान भी बहने लगा है। बता दें, बाढ़ आने की वजह से किसानों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। उनका अनाज और भूसा बाढ़ में बह गया है। साथ ही तीन ग्रामीणों ने खुद को बचाने के लिए कूप पर बैठ गए। गोताखोरों ने मोटर बोट द्वारा कूप के बैठे तीनों ग्रामीणों को रेस्क्यू कर उनकी जान बचाई। तो आगरा में यमुना नदी उफान पर है, जिसके चलते तेज बहाव के कारण किसानों की फसल बर्बाद हो गई है, जिसके चलते किसान काफी परेशान है। वहीं इस दौरान बाढ़ में बहे तीन लोगों को रेस्क्यू कर गोताखोरों ने उनकी जान बचाई है। तो बाढ़ की वजह से किसान बेहाल हैं। खबर कौशाम्बी से, जहाँ एक युवक को सांप ने काट लिया। बता दें कि सांप के काटने से युवक के इलाज के दौरान मौत हो गई। सुबह खेत में काम करते समय सांप ने युवक को काट लिया, जिसके बाद परिजनों ने युवक को जिला अस्पताल में भर्ती कराया। साथ ही इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई।
तो कौशाम्बी से दर्दनाक घटना सामने आई है, जहाँ सांप के काटने से एक युवक की मौत हो गई। युवक खेत में काम कर रहा था, अचानक से सांप ने उसे डस लिया, जिसके चलते परिजनों ने उसे अस्पताल में भर्ती कराया, लेकिन इलाज के दौरान युवक की दर्दनाक मौत हो गई। खबर अलीगढ़ से, जहाँ प्रेमिका से मिलने आए युवक ने खुद को घिरा पाकर एक बच्चे को बंधक बना लिया। करीब चार घंटे ड्रामे के बाद पुलिस ने युवक को गिरफ्तार किया। बता दें कि मलाव इलाके का रहने वाला हिमालय देर रात मोहरपाल सिंह के मकान में झीने के रास्ते घर में घुस गया। उस समय मोहरपाल की बहू अपनी चाची और बेटे के साथ सो रही थी। इस दौरान चाची पानी लेने कमरे से बाहर निकली तो हिमालय बहू के कमरे में घुस के अंदर दरवाजा बंद कर लिया। जब चाची राजकुमारी वापस लौटी तो दरवाजा बंद देखकर शोर मचा दिया। शोर से सभी लोग जाग गए। वहीं जब युवक को अपने आप का घेराव होता देखा तो उसने बच्चे को बंधक बना लिया। वहीं मौके पर पुलिस को भी सूचना दी गई। पुलिस ने काफी देर तक हिमालय को आत्मसमर्पण के लिए समझाया, लेकिन वह नहीं माना और ये ड्रामा सुबह तक चलता रहा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।